Coast Guard की नई भर्ती का recruitment का Notification आ चुका है और ये Notification अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो गूगल पे आकर सर्च कीजिएगा study material A to Z dot in और यहाँ से आप क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। नीचे यहाँ पे आपका ऑनलाइन अप्लाई का भी लिंक दिया गया है, तो आप यहाँ से आकर अप्लाई भी कर सकते हैं, क्योंकि इसके आवेदन जो हैं आपके 25 जनवरी से स्टार्ट हो गए हैं। इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आप यहाँ से ले सकते हैं और आप सभी जानकारी यहाँ पे देख सकते हैं। जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. Coast Guard recruitment 2023 का दोस्त नया Notification पब्लिश किया गया है और आपके Coast Guard का ये Notification हर समय जो है दोस्त आपका हर वर्ष आपका जारी किया जाता है। तो ये Notification आपका फिर से जारी कर दिया गया है। ये वैकेंसी आपकी टोटल दोस्त जो कि यहाँ पे असिस्टेंट एंड दोस्त आपकी जनरल ड्यूटी आपकी जो कि Gd की काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी इस Notification में देखने को मिली है। कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में इसके रिगार्डिंग डिस्कस करने वाले हैं। ऑनलाइन इसके आवेदन जो कि आपके स्टार्ट हो गए हैं। तो आप सभी ये बिल्कुल ज़बरदस्त जॉब है, आपकी बेहतरीन एक जो कि आपका सैलरी पैकेज छप्पन हज़ार प्लस आपकी सैलरी, तो ये आपके लिए यहाँ पे दोस्त बड़ा ही बिग अपॉर्चुनिटी है। तो आपकी जो है हम चल डिस्कस करते हैं, कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट कर देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। लेकर चलते हैं Notification को। अगर आप Notification को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने टेलीग्राम का लिंक डाल रखा है, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप WhatsApp Group को ज्वाइन करना चाहते हैं तो वहां पे टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। डेली आपको 20 मिनट के लिए लिंक शेयर किया जाएगा, तो आप वहां से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप की इस फैमिली से आपको जुड़ने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा या हमारी वेबसाइट से जाकर आप WhatsApp Group पर जुड़ सकते हैं। सो गाइज, आपके सामने Notification ओपन हो चुका है। Join Indian Coast Guard Ministry of Defence के द्वारा जारी किया गया है। Assistant commandant and general duty and दोस्त आपका कमर्शियल पायलट और यहाँ पे licence C P L C S S technical engineering and electrical. तो यहाँ पे जो है ये Notification आपका जीरो वन दो हज़ार चौबीस के लिए Notification पब्लिश कर दिया गया है और इसके आवेदन 25 जनवरी 2023 से स्टार्ट होकर इसके 9 फरवरी 2023 तक आवेदन आपके यहाँ पे और 11 बजे से इसके आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं और आपकी 9 फरवरी का जो शाम का समय होगा 17 यानी 5 बजे, तो वो आपका यहाँ पे लास्ट समय होगा 9 फरवरी का। इसके साथ यहाँ पे आपकी जो है वैकेंसी डिटेल्स दी गई है, एलिजिबिलिटी यहाँ पे आपकी दी गई है।
यहाँ पे आपकी जो है जनरल ड्यूटी की रिक्रूटमेंट रहनी है। ग्रेजुएट कैंडिडेट जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जन्म डेट यहाँ पे दी गई है बॉर्न बिटवीन एक जुलाई 1999 से लेकर आपका 30 जून 2022 सॉरी दो 2002। और यहाँ पे एज रिलैक्सन भी आपको दिया जाएगा, five year age relaxation for अगर आप पर्सनल कोई भी सर्विस में है, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में। उसके साथ यहाँ पे कमर्शियल पायलट की लाइसेंस की रिक्रूटमेंट है और उसमें यहाँ पे मेल फीमेल दोनों यहाँ पे भाग ले सकते हैं। वह जो जनरल ड्यूटी है उसमें केवल आपके यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट, बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए यहाँ पे भाग ले सकते हैं। उसके साथ यहाँ पे नीचे जो है आपका यहाँ पे अगर आप या वाला सब्जेक्ट को भी फॉलो करते हैं तो भी यहाँ पे आप लाइसेंस भी यहाँ पे ज़रूरी है। उसके साथ टेक्निकल मैकेनिकल की वैकेंसी है दोस्त यहाँ पे, और यहाँ पे आप जो है हमारी वेबसाइट से भी जाकर पूरी डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे लो एंट्री की वैकेंसी है, टेक्निकल इलेक्ट्रिकल के लिए है, ये आपकी मेल के लिए है और ये आपकी मेल एंड फीमेल दोनों के लिए है। जन्म का यहाँ पे पूरा डिटेल डाटा यहाँ पे आपको दिया गया है, वो आप चेक कर लेंगे। नीचे यहाँ पे हम चलते हैं तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है डिस्कस करते हैं, वो आपकी है वैकेंसी। तो वैकेंसी यहाँ पे Gd की मैंने पहले भी बोल चुका हूँ कि ज़बरदस्त वैकेंसी है दोस्त, आपकी टोटल 40 वैकेंसी है आपकी देख सकते हैं। उसके साथ यहाँ पे टोटल जो वैकेंसी निकल के आ रही है वो आपकी वैकेंसी है 50। उसके साथ ही यहाँ पे जो वैकेंसी है इनके अंदर आपकी वो यहाँ पे आपकी इन दोनों को मिलाकर है और ये आपकी यहाँ पे दोनों को मिलाकर है जनरल ड्यूटी, सीपीएल एंड इसके बाद यहाँ पे tech engineering and tech electrical, इसके अंदर आपकी वैकेंसी यहाँ पे है 20। उसके बाद एक वैकेंसी लो एंट्री के अंदर है। उसके साथ यहाँ पे नीचे जो है डिटेल्स दी गई है आपको, तो उन डिटेल्स को आप सेमेस्टर कोर्स वगैरह जो है इनको अच्छे से आप जो है रीड आउट कर सकते हैं। Notification को डाउनलोड कीजिएगा हमारी वेबसाइट से। और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस आपकी दी गई है। स्टेज फर्स्ट जो कंडक्ट होगा आपकी स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, एलिजिबल जो कैंडिडेट्स होंगे उनको यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के लिए आपको बुलाया जाएगा। सेंटर आपको अलॉट किए जाएंगे, आपके जो है ऑल इंडिया अलॉट होंगे। और screening test conduct candidates applying for the post GD and CPL and technical. उसके बाद यहाँ पे आपका 100 मार्क्स का क्वेश्चंस होंगे और 4 मार्क्स का यहाँ पे जो है वन बाई फोर्थ का negative, sorry with 4 marks each correct answer. अच्छा ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेगेटिव का मार्किंग आपकी 1 नेगेटिव मार्किंग रहेगी। उसके साथ यहाँ पे आपका आ, दोस्त ये जो है टोटल मैक्सिमम मार्क्स जो हैं 400, अच्छा 400 मार्क्स कंडक्टिंग, ओके ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्शन फर्स्ट दिया गया है, जिसमें आपको ये आपका सिलेबस है, English, reasoning, numerical aptitude, general science, mathematical और यहाँ पे एप्टीट्यूड। उसके साथ यहाँ पे आपका जो है ये दो घंटे का आपका पेपर रहेगा। उसके बाद यहाँ पे जो सिलेक्शन सेकंड होगा वो आपका फोर एंट्री, मैकेनिकल एंट्री, इनके लिए भी यहाँ पे यही सिलेबस है, दो घंटे का पेपर होगा। उसके बाद आपका सेक्शन थर्ड जो होगा वो आपका होगा इलेक्ट्रिकल एंट्री के लिए, जो कि आपका दो घंटे का पेपर होगा। तो यानी आपका इन सभी में आपका पेपर कंडक्ट होने वाला है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फाइनल आपकी मेरिट बनेगी और आपका मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा। आपका यहाँ पे स्टेज फाइव जो होगा, stage fourth and all India merit list आपकी बनने वाली है। रिजल्ट डिक्लेयरिंग जो होगा आपका तीस दिन के भीतर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और आप कैसे अप्लाई करेंगे, आप ऑफिशियली Coast Guard की वेबसाइट पे जाएंगे या हमारी वेबसाइट से जाकर जो है थ्रू आप जो है वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ यहाँ पे नीचे पूरी डिटेल्स दी गई हैं, आप यहाँ पे आसानी से इनको चेक कर सकते हैं। एग्जामिनेशन फ़ी आपसे ढाई सौ रुपये ली जाएगी। और यहाँ पे आपका जो है बड़ा Notification है दोस्त, हम शॉर्ट में पूरी एग्जामिनेशन सिटी के रिगार्डिंग यहाँ पे डिटेल्स दी गई है। तीस किलोमीटर डिस्टेंस के अंदर आपकी एग्जामिनेशन सेंटर जो होगी आपको चॉइस करने का ऑप्शन दिया जाएगा। नीचे यहाँ पे आप देखेंगे तो पूरी डिटेल्स यहाँ पे दी गई है, हालांकि आप देख सकते हैं ये आपका पूरा टेंटेटिव जो आपका शेड्यूल यहाँ पे मेंशन किया गया है ज़ीरो वन दो हज़ार चौबीस के लिए, तो वो आप यहाँ से आसानी से जो है रीड कर सकते हैं। तो ये दोस्त आपकी यहाँ पे कंप्लीट डिटेल जो थी आपकी यहाँ पे शायद जो है मैंने एक एक चीज़ें जो है डिस्कस कर ली है। और उसके बाद भी कुछ भी अगर आपका कमेंट रहता है, लेकिन हम जो है डिस्कस करते हैं वेट, वो आपका इसके अकॉर्डिंग रहेगा, जो कि हाइट एंड एज के अकॉर्डिंग। आपका यहाँ पे हाइट जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है assistant commandant GD and technical के लिए। उसके बाद assistant commandant CPL and SSA के लिए मैन वुमेन के लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है एंड एक सौ मैक्सिमम एक सौ सत्तावन सॉरी एक सौ सत्तानवे सेंटीमीटर है। Leg length minimum ninety nine centimetres है। उसके बाद यहाँ पे नीचे जो कि पूरी डिटेल्स है, ये कंप्लीट डिटेल आप आसानी से पढ़ेंगे Notification के थ्रू। उम्मीद करते हैं कि वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।